राजधानी रायपूर के मंदिर हसोत थाना अंतरगत रक्षा बंदन के दिन दो यूतियों के साथ सामुहिक दुसकर्म की घटना ने 36 घर को जगजोर कर रख दिया है राजधानी समेट परदेश के सवी छेत्रों में इस घटना को लेकर आक्रोस है सामुहिक दुसकर्म करने वाले बलतकारियों को फांसी देने की मांग को लेकर 36 घर महिला समाज ने रवी बार साम चार बजे आक्रोस रैली निकाली सुवास स्टेडियम से यह रैली सुरू होकर कलेक्टर चौक 36 घर महतारी परतिमा में जाकर खतम हुई इस दौरान बड़ी शंख्या में महिलाओं और पूर्सों ने इस्रैली में भाग दिया सभी ने एक स्वर से बलतकारियों के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई कर फांसी देने की मांग की है अब हम लोग की मांग है कि अभी रख्षब अधन के दिन जो बलतकार हुआ वो कभी न हो और बलतकारियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलने चाहिए और हम कहते इसे जो बीट चुराहे पर लटकाना चाहिए ताकि और भी कोई ऐसा जगन्या प्राइद ना करें हम लोग यही चाहते हैं कि यह जो घटनाय जो बार-बार हो रहे बलातकार की और इस तरह की घटनाय बार-बार ना हो और इन दोस्यों को कड़ी से कड़ी से सजा मिलने चाहिए ताकि यह जितने भी बलतकारी है यह जो दोसी है दोसी प्रविति के जो लोग है उन पर इस तरह की फांसी की सजा जब मिलेगी तो उनमें एक भै पैदा होगा डर पैदा होगा और यह लोग भी नहीं करेंगे तो प्रशाशन को लोगों को यह सोचना होगा सरकार को यह सोचन जो बार बार पुन्रावृति हो रही है उसका पुन्रावृति हो रही है। जो बार पुन्रावृति हो रही है। जो बार पुन्रावृति हो रही है। अंगठन शक्ति तैयार करो। जो बार पुन्रावृति हो रही है। जो बार पुन्रावृति हो रही है।